नमस्कार दोस्तों, StudyClock इंस्टीट्यूट में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं ए वर्मा आज बात करते हैं उत्तराखंड के CharDham Highway Project. इस प्रोजेक्ट के बनने से उत्तराखंड की दुर्गम व जोखिम भरी यात्राएं सुगम व सुखद और कम समय वाली हो जाएंगी। इस प्रोजेक्ट के बनने से उत्तराखंड में पर्यटकों एवं श्रद्धालुओं की संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी होगी। इस प्रोजेक्ट में रोड साइड एमेनिटी डेवलप किए जाएंगे। जगह-जगह food plaza, parking, helipad, petrol pump आदि का विकास किया जाएगा। उत्तराखंड की अत्यंत दुर्गम और जटिल पहाड़ियों के हिमशिखरों के मध्य स्थित हैं चार धाम, श्री badrinath धाम, श्री kedarnath धाम, श्री गंगोत्री धाम, श्री यमुनोत्री धाम। सिखों के प्रसिद्ध तीर्थ स्थल श्री हेमकुंड साहिब 4632 मीटर की ऊंचाई पर सात पहाड़ियों के मध्य स्थित हैं। चार धाम तक जाने वाले पहाड़ी रास्ते न केवल थकाऊ हैं बल्कि सुरक्षा की दृष्टि से भी अत्यंत दुर्गम और ख़तरनाक हैं। इन यात्राओं को सुगम बनाने के लिए भारत सरकार ने CharDham Highway Project या allweatherroad का शुभारंभ किया है। इसके अंतर्गत परिवहन मंत्रालय ने 12,000 करोड़ की लागत से सात परियोजना पैकेज बनाए हैं, जिसमें पहला पैकेज है ऋषिकेश से rudraprayag 140 किलोमीटर की डिस्टेंस के साथ। दूसरा पैकेज है rudraprayag से माना 160 किलोमीटर की डिस्टेंस के साथ। तीसरा पैकेज है rudraprayag से गौरीकुंड kedarnath मार्ग पे, जिसकी डिस्टेंस छिहत्तर किलोमीटर है। चौथा पैकेज है ऋषिकेश से धरासू, जिसकी डिस्टेंस 144 किलोमीटर है। पांचवा पैकेज है धरासू से यमुनोत्री। धरासू से यमुनोत्री की दूरी पंचानबे किलोमीटर का है। छठा पैकेज है धरासू से गंगोत्री, जो मनेरी होकर जाएगा और इसकी दूरी 124 किलोमीटर है। सातवां पैकेज टनकपुर से पिथौरागढ़ है, जिसकी दूरी 148 किलोमीटर है। इस परियोजना में पहले से बनी रोडें 12 मीटर से 24 मीटर की जाएंगी। परियोजना में तीन हज़ार आठ सौ नवासी कलवर्ट बनाए जाएंगे। इस परियोजना में 132 ब्रिज बनाए जाएंगे, जिसमें 25 मेगा ब्रिज शामिल हैं। लैंडस्लाइड प्रोटेक्शन के लिए जगह-जगह पर जियोसिंथेटिक और गैबियन वाल का निर्माण किया जाएगा। रोड किनारे डेवलपमेंट से नए रोजगार सृजन होंगे, जिससे पलायन की मार झेल रहे उत्तराखंड को एक नया आयाम मिलेगा। प्रोजेक्ट्स की नई अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। धन्यवाद।